बच्चों, अभी आप लोग तो अपने घर में ही हो। आप लोग को लगता है कि हम बाहर जाएं, घर से बाहर निकलें, कहीं घूमने जाएं, ऐसा लगता है आपको? हाँ, लगता है ना। और ये बताइए कि आपको ये भी लगता होगा कि हमारे यहाँ कोई आए, घूमने आए, या फिर हम लोग कहीं अच्छी जगह घूमने जाएं। आपको कभी-कभी ऐसा भी लगता होगा कि हमें अच्छी-अच्छी चीज़ें खाने को मिले, पहनने को मिले, लगती है ना? तो ये जो सारी चीज़ें क्या है, आपकी इच्छा है, आपकी चाह है, इच्छा, ठीक है। और इसी इच्छा को कहते हैं अभिलाषा, है ना, अभिलाषा। पाठ एक मेरी अभिलाषा है, उसको हम पढ़ेंगे। इसे लिखा है श्री द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी ने, ठीक है। इस कविता में कवि जी ने लिखा है कि एक बच्चा अपनी इच्छा प्रकट कर रहा है। क्या प्रकट कर रहा है? इच्छा, है ना, जिसको अभिलाषा कहते हैं। वह सूरज, चांद, तारों के जैसे चमकना चाहता है, फूलों के जैसे महकना चाहता है और आकाश के जैसे निर्मल पवित्र बनना चाहता है और पृथ्वी के समान उसमें सहन सहन शक्ति, मतलब सहने की शक्ति है ना, सहने की शक्ति होनी चाहिए, ऐसा उसकी इच्छा है। और पर्वत के समान दृढ़, दृढ़, दृढ़ मतलब होता है मजबूत बनना चाहता है, है ना। आप लोग भी बनना चाहेंगे मजबूत? चलिए अब हम कविता पढ़ते हैं और आप भी मेरे साथ दोहराइए। सूरज सा चमकू मैं, चंदा सा चमकू मैं, जगमग जगमग उज्जवल, तारों सा दमकू मैं, मेरी अभिलाषा है। दूसरा देखिए, फूलों सा महकू मैं, विहंगों सा चहकू मैं, गुंजित सा वन उपवन, कोयल सा कुहकू मैं, मेरी अभिलाषा है। नभ से निर्मलता लूँ, शशि से शीतलता लूँ, धरती से सहन शक्ति, पर्वत से दृढ़ता लूँ, मेरी अभिलाषा है।
नीचे देखिए, मेघों सा मिट जाऊँ, सागर सा लहराऊं, सेवा के पथ पर मैं सुमनों सा बिछ जाऊँ, मेरी अभिलाषा है। बच्चों, इसका कविता का हमने अर्थ तो जान लिया है। आइए अब हम इसके शब्दार्थ की ओर चलते हैं। अभिलाषा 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 में क्या होता है? इच्छा। साथ में दोहराइए, इच्छा। विहग मतलब पक्षी। उपवन मतलब बगीचा। नभ, आकाश। दमकना, तेज़ी से चमकना। देखिए इधर, शशि, चंद्रमा। मेघ का मतलब होता है बादल। पथ मतलब मार्ग, रास्ता, ठीक है। सुमन सुमन का मतलब पुष्प।